चुनाव नजदीक आए नहीं कि नेताओं की बयानबाजी शुरू हो गई, चाहे नेता सत्ता पक्ष के हों या विपक्षी पार्टी के हैं। और अगर चुनाव की बात कर रहे हैं तो ये चुनाव कांग्रेस पार्टी के लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है और बीजेपी के लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। कांग्रेस के लिए इसलिए क्योंकि हाल ही में राहुल गांधी ने जिस तरीके से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की और हमने देखा यात्रा का समापन हुआ, तो सवाल ये खड़ा हो रहा था कि कि इस यात्रा का फर्क क्या चुनाव पर पड़ेगा। चाहे राजस्थान की बात कर ले, मध्य प्रदेश की बात कर लें, छत्तीसगढ़ की बात कर लें, ये कुछ ऐसे राज्य हैं जो कि हार और जीत के बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। बात अगर राजस्थान की कर रही है कर रहे हैं तो सचिन पायलट का नाम लेना ज़रूरी है, क्योंकि राजस्थान में इन दिनों पायलट वर्सेस गहलोत काफ़ी ज़्यादा चलता नजर आ रहा है और सचिन पायलट ने तो खुला चैलेंज दे दिया है asaduddin owaisi को। जी हाँ, वही asaduddin owaisi जब चुनाव नज़दीक आते हैं तो अपने तमाम घोषणा पत्र को लेकर, अपने तमाम जो उनके कैंडिडेट हैं उनको लेकर उन, उन राज्यों में पहुंच जाते हैं और asaduddin owaisi अब राजस्थान की तरफ देख रहे हैं। हालांकि सचिन पायलट का ये कहना है कि asaduddin owaisi हो या तमाम और विपक्षी पार्टी के नेता, आप सभी का यहाँ पर स्वागत है, आप सभी यहाँ पर चुनाव लड़िए। लेकिन पायलट का ये कहना है कि टोंक से मुझे कोई नहीं हरा सकता। और asaduddin owaisi का मेन मकसद क्या रहता है, मुसलमान वोट को बांटना। क्योंकि बिहार की बात कर ले तो वहां भी मुस्लिम कार्ड खेलने की कोशिश की, उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के वक्त में मुस्लिम कार्ड खेलने की कोशिश की, और तो और दिल्ली में एम सी डी का चुनाव होता है, यहां पर भी किस्मत आजमाने की कोशिश की है। तो मुस्लिम वोट अगर बढ़ता है तो जाहिर तौर पर कांग्रेस को नुकसान होता नजर आता है। देखिए, और सचिन पायलट क्या कह रहे हैं, सचिन पायलट ने कह रहे हैं कि मेरा सपना सत्ता में बैठना नहीं है या किसी पद का लालच नहीं है, जनता की सेवा करना चाहते हैं और चाहते हैं कि राजस्थान का विकास हो। मेरा सपना सी एम बनने का नहीं है, बल्कि मैं जनता का विकास चाहता हूं, ये पायलट के बयान है। राजस्थान में विधानसभा चुनाव नजदीक हैं और ऐसे में चुनाव प्रचार अब तेज हो चुका है। कुछ दिन पहले टोंक के दौरे पर ओवैसी ने सचिन पायलट को लेकर मंच से भाषण के दौरान एक बड़ी भविष्यवाणी की, यानी प्रिडिक्शन कर दिया। कहा कि उन्हें नहीं लगता कि सचिन पायलट का सपना कभी पूरा हो भी पाएगा। हालांकि सचिन पायलट की अगर हम बात करें तो सचिन पायलट को लेकर ये कहा जा रहा है कि भाई मुख्यमंत्री उन्हें बनना चाहिए, नौजवान हैं, युवा हैं, जनता के बीच में अच्छी पकड़ है, जनता के लिए काम भी कर रहे हैं काफ़ी समय से। तो गहलोत के बाद पायलट को एक अच्छे विकल्प के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन राजस्थान में जो बजट पेश कर दिया ना गहलोत ने, वो कहीं ना कहीं पायलट के लिए मुश्किलें खड़ी किया। हालांकि अभी ये जो प्रेडिक्शन किया asaduddin owaisi ने, ये कितना ठीक होगा या पायलट का सपना पूरा हो भी पाएगा या नहीं, ये तो फिलहाल कांग्रेस पार्टी आलाकमान जाने।
क्योंकि भाई कांग्रेस पार्टी आलाकमान को तय करना है, कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को तय करना है कि इस बार राजस्थान में मुख्यमंत्री के तौर पर किसे रखना है, गहलोत या फिर पायलट को। और देखिए ओवैसी के इस बयान पर सवाल पूछे पूछने पर पहले तो सचिन पायलट मुस्कुराए और फिर उन्होंने कहा कि मेरा सपना सी एम बनने का तो है ही नहीं, क्योंकि मुझे तो लालच है ही नहीं, भाई मैं जनता के लिए काम करना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि राजस्थान का विकास होना चाहिए, मैं गहलोत की तरह नहीं कि भाई एक ही जगह मतलब बैठे रहें। उनका ये कहना है कि देखिए पायलट ने जिले में कई लोकार्पण कार्यक्रमों में हिस्सा लिया और जनसभा को संबोधित भी किया। और देखिए सबसे बड़ी बात क्या है, अगर टोंक की बात कर ले तो मुस्लिम आबादी है वहां पर अच्छी खासी, और इस बात को भली भांति समझते हैं asaduddin owaisi, इसीलिए ओवैसी का पूरा फोकस है कि मुसलमान वोट को बांटा जाए। भाई भारतीय जनता पार्टी यानी बी जे पी को तो नुकसान होने वाला नहीं है, लेकिन नुकसान अगर मुस्लिम वोट बटेगा तो जाहिर तौर पर जो है कांग्रेस पार्टी को होगा। लेकिन सचिन पायलट ने कहा कि राजस्थान की आवाम पर पूरा भरोसा है, चाहे वो जाट समुदाय हो, गुर्जर समुदाय हो, मुस्लिम समुदाय हो या अन्य तबके के लोग हों, वो लगातार कांग्रेस को सपोर्ट करें। और देखिए राजस्थान पर लगातार हम जब खबर करते हैं या लाइव करते हैं तो उस दौरान उनका जनता का जो रिएक्शन आता है वो ये कहते हैं कि अगर पायलट को सी एम बनाया जाए तो एक तरफा कांग्रेस की सरकार राजस्थान में बननी तय है। अब क्या एक तरफा सरकार वाकई बन जाएगी या मुस्लिम वोटर सचिन पायलट का खेल बिगाड़ देंगे? आप लोगों को क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही, फिर दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।